Hello everyone, welcome to another video. And आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे वॉल्ट की क्या अपडेट है। जैसा कि आपको पता होगा वॉल्ट एक साल से जो है बैलेंसेस फ्रीज करके बैठा है, तो यूजर्स जो है विड्रॉ नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि वॉल्ट आपका पैसा लेके यहाँ पे भाग गया है। वॉल्ट ने बैंक्रप्सी फाइल करी है जो कि सिंगापुर में चल रहा है उनका केस। एंड आपको ईमेल के थ्रू रेगुलर वहाँ पे से इंटीमेशन मिल रहे होंगे कि क्या क्या अपडेट्स चल रही हैं। एंड यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि अभी जो हाल ही में अपडेट आई है जिसमें वॉल्ट का पूरा हुलिया चेंज हो गया है एंड आपके बैलेंसेस आपको लग रहे होंगे कि ज़ीरो हो गए हैं, तो वो क्या है एंड किस तरीके से अब क्लेमिंग प्रोसेस स्टार्ट होगी। तो इफ एवरीथिंग गोज वेल, यहाँ पे claiming process should start from July and वो क्लेम किस तरीके से वर्क करेगा वो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। एंड यहाँ पे काफ़ी सारे लीगल डॉक्यूमेंट्स के थ्रू हम यहाँ पे आए हैं एंड यहाँ पे हम आपको एक्सप्लेन करेंगे कि वॉल्ट में जो चल रहा है वो क्या चल रहा है and as a Vauld user अगर आपका फंड वहाँ स्टक है तो आप किस तरीके से उसको क्लेम कर सकते हो। तो वॉल्ट का नया जो ऐप अपडेट है वो आपका क्या बैलेंसेस शो कर रहा है जो जुलाई फोर ट्वेंटी ट्वेंटी टू को थे एंड उनका प्राइस ऑन that date. तो जुलाई फोर ट्वेंटी ट्वेंटी टू को जो आपके बैलेंसेस थे, इसका मतलब है कि एक साल में जितना आपका इंटरेस्ट गेन हुआ है वो उन्होंने यहाँ पे एक्सक्लूड कर दिया है क्योंकि ऐप वॉज नॉट वर्किंग, तो वहाँ पे वो इंटरेस्ट कैसे ही पे करेंगे। तो इस तरीके से आपके बैलेंसेस यहाँ पे शो हो रहे हैं जुलाई फोर ट्वेंटी ट्वेंटी टू के। अगर आपको लगता है that this balance is wrong तो आप एक डिस्प्यूट फॉर्म भर सकते हो जो आपके ईमेल में कल या परसों तक आ जाना चाहिए। इसके बाद हमारे पास क्या था, तो लास्ट अपडेट में हमने आपको बताया था एक RDA रेंज आपको दी जाएगी thirty two fifty five percent की, जिसमें आप B T C, E T H, Ripple, U S D T जैसे एसेट्स को बेच सकते हो। अब RDA क्या होता है? RDA होता है रिवर्स डच ऑक्शन। तो ये रिवर्स डच ऑक्शन में ये होता है कि फॉर एग्जांपल आप एक बायर हो एंड आपके पास वन मिलियन डॉलर्स ही है एंड आप एक मार्केट में जाते हो जहाँ पे सब लोग चिकन बेच रहे हैं, राइट। तो आप चाहोगे कि जो सबसे कम में चिकन बेचेगा मैं उस पर खर्च करूँगा अपना पैसा, मैं क्यों ज़्यादा वाले को दूं। तो इसी तरीके से यहाँ पे जैसे आप क्लेम करने जाओगे तो आपको एक रेंज दी जाएगी कि आपको कितना परसेंट ऑफ योर एसेट वापस चाहिए depending on your own needs. तो अगर आप भरते हो फिफ्टी फिफ्टी फाइव परसेंट मेरे को वापस चाहिए और कोई भरता है थर्टी थर्टी फाइव परसेंट चाहिए, तो थर्टी थर्टी फाइव परसेंट वाले को वो लोग प्रायोरिटी देंगे जब तक उनका बैलेंस जो है बचता है। तो यहाँ पे रिवर्स डच ऑक्शन इस तरीके से वर्क करेगा। नाउ यूएसडीटी की RDA रेंज जो है thirty to fifty five percent रखी गई है, लेकिन बीटीसी, ईथ, रिपल वगैरह की जो है रेंज डायनामिक कर दी गई है बिकॉज इनका प्राइस चेंज होता रहता है, यूएसडीटी का प्राइस चेंज नहीं होता है। तो price of BTC if it starts going up तो RDA रेंज जो है ज़्यादा हो सकती है, फोर्टी, फोर्टी फाइव, फिफ्टी फाइव तक हो सकती है। लेकिन अगर इसका प्राइस नीचे जाता है तो वो थर्टी से फोर्टी, फिफ्टी फाइव के बीच में आ जाएगी यूएसडीटी की तरह। अब आईएनआर बैलेंसेस वालों का क्या होगा, तो आईएनआर बैलेंसेस वालों का in ideal case completely fully वापस मिल जाएगा, there will be no hair cut, वहाँ पे कोई RDA नहीं होगा, आपको हंड्रेड परसेंट वापस मिल जाएगा इफ Restructurring इज अप्रूव। तो Restructurring का एक वोट अभी होगा दस दिनों में, क्रेडिटर्स जो है वोट करेंगे इंक्लूडिंग यू गाइस। तो अगर आप वहाँ पे वोट करते हो कि यस मुझे Restructurring चाहिए तो आपका आईएनआर बैलेंस जो है पूरा का पूरा वापस आ जाएगा, जो कि रफली टू मंथ्स के अंदर होगा ऑफ द Restructurring पासिंग। तो रफली अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री तक आपको आईएनआर का बैलेंस जो है कंप्लीटली मिल जाएगा। बट अगर Restructurring फेल हो जाती है, मतलब उसका वोट जो है नहीं होता है उसके फेवर में, तो यहाँ पे आईएनआर बैलेंसेस के लिए आपको ईडी पे डिपेंड होना पड़ेगा बिकॉज ईडी ने फ्लिप वोल्ट टेक्नोलॉजी जो कि वॉल्ट की इंडियन विंग है उसके एसेट्स को फ्रोज कर रखा है क्योंकि वो एक इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं ऑनलाइन गैम्बलिंग ऐप्स वगैरह की, जिनमें उन्होंने काफ़ी सारे एक्सचेंजेस को अंडर इन्वेस्टिगेशन लेके आए हैं इंक्लूडिंग वॉल्ट। उसके बाद इंडियन यूजर्स के लिए आईएनआर पूरा मिल जाए इसके लिए Restrucurring पास होना बहुत ज़रूरी है, वरना आप ईडी के भरोसे बैठ जाओगे जिसमें 12 से 15 मंथ्स लग सकते हैं। तो अगर आपने बहुत सारा आईएनआर जो है वॉल्ट पे रखा था तो इट्स बेटर कि आप वहाँ पे उस तरीके से वोट करें। इसके बाद if you have dispute, like अगर आपका बैलेंस जो है गलत शो कर रहा है, आप एक डिस्प्यूट फॉर्म जो कि कल या मैक्स टू मैक्स सैटरडे तक आपके पास आ जाएगा, उसको भरो एंड उसमें लिखो कि आपका क्या क्या डिस्प्यूट है। एक I think एक पेज का फॉर्म वो होगा एंड उसको भर के फिर आप सबमिट कर सकते हो। एंड ये डिस्प्यूट जो है एक इंडिपेंडेंट डिस्प्यूट ऑफिसर जो कि वॉल्ट और क्रॉल से अलग है वो रीड करेगा एंड उसी हिसाब से आपको आपके डिस्प्यूट पे रिप्लाई मिलेगा एंड वहाँ पे अगर बैलेंसेस गलत है तो वो सही हो जाएंगे। इसके बाद around ten days from now एक वोटिंग पीरियड स्टार्ट होगा जिसमें आप Restrucurring के लिए वोट कर सकते हो। एंड ये Restrucurring का जो वोट है ये एक, एक रेगुलेटेड पार्टी फर्म कंडक्ट करेगी जो कि वन वीक का विंडो होगा। तो अगर आप Restrucurring चाहते हो तो आप वो करो एंड अगर आप चाहते हो Restrucurring ना हो तो आप उस तरीके से वोट करो। अब Restrucurring नहीं होगी तो क्या होगा, तो Restrucurring नहीं होगी तो उसमें क्या होगा, फिर दोबारा से कोर्ट प्रोसीडिंग स्टार्ट होंगी एंड फिर वो फुल रिकवरी का ट्राई करेंगे, बट उसमें फिर बारह से पंद्रह मंथ लग सकते हैं एंड इट्स नॉट गारंटीड कि आपको फुल रिकवरी वहां पे मिल जाएगी। अब एक्सप्लेन करता हूं मैं आपको RDA की थोड़ी और डिटेल्स। तो RDA में क्या होगा कि आप जो है रेंज एक सिलेक्ट करो। फॉर एग्जांपल आपने सिलेक्ट किया कि मुझे फोर्टी परसेंट जो है RDA रेंज चाहिए, तो आपका वन थाउजेंड यूएसडीटी था तो आपको फोर हंड्रेड यूएसडीटी मिल जाएगा by the end of August twenty twenty three. And जो सिक्स हंड्रेड यूएसडीटी है वो आपका हमेशा के लिए चला जाएगा, आपका क्लेम उससे हट जाएगा एंड आपका यूएसडीटी क्लेम खत्म हो जाएगा। मतलब आप वन थाउजेंड यूएसडीटी के जगह फोर हंड्रेड यूएसडीटी लेके साइड हो जाओगे कि भाई मुझे तो अभी पैसे की ज़रूरत है, अभी मैं साइड हो रहा हूँ। लेकिन अगर आपको RDA नहीं करना है, मतलब आपको लग रहा है कि यार ये पूरा क्लेम वापस निकाल लेंगे, तो आप वन थाउजेंड यूएसडीटी का वेट कर सकते हो। एंड जो लोग RDA नहीं भरेंगे उनको मिलेगा ट्वेंटी फाइव से थर्टी फाइव परसेंट ऑटोमेटिकली, मतलब कि आपको तीन साढ़े तीन सौ डॉलर वापस मिल जाएंगे डिपेंडिंग ऑन कितना फंड उनका RDA के बाद बचता है। एंड जो आपका बचा हुआ फंड होगा, मान लो आपको थ्री हंड्रेड डॉलर्स मिल गए, तो आपका जो सेवन हंड्रेड यूएसडीटी बचेगा वो फिर आपका वॉल्ट की फर्दर लीगल प्रोसीडिंग्स पे डिपेंड करेगा। That is वो जब अपना फंड दूसरी पार्टी से क्लेम करने जाएंगे, ये है counter party A, F T X, coin loan and Flipvolt India, and वहां से वो कितना फंड रिकवर कर पाते हैं उस पर डिपेंड करेगा कि आपका बचा हुआ जो सेवन हंड्रेड यूएसडीटी है उसमें से कितना परसेंट आपको वापस मिल सकता है। अब उनके अकॉर्डिंग अगर counter party A and coin loan के पास से फंड रिकवर हो गया तो वहां पे वो ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट रिटर्न कर सकते हैं। लेकिन this might not be true, like अगर वो आपको बोलेंगे RDA ना भरो कि आपको पूरा फंड मिल सकता है तो पच्चीस तीस परसेंट लेके साइड में बैठ जाओ। इनसे अगर वो रिकवर नहीं कर पाए तो फिर आपके लिए थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है। तो ये आपको कंसिडर करना है। अगर आपको अभी ही पैसे चाहिए, लाइक आपको बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है पैसे की एंड आप वो लॉस, लॉस लेना अफोर्ड कर सकते हो, तो It's better कि आप RDA भर लो, लेकिन आपको पैसे की ज़रूरत नहीं है या आपने इतना बड़ा अमाउंट वहाँ पे नहीं डाला था। It's better कि आप वेट करो कि वो वापस रिकवरी कर पाते हैं नहीं कर पाते हैं। अब रिकवरी में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा, it's according to your personal need. के बाद जैसे ही हमारे पास Restrucurring पास होती है तो RDA वालों को एक मेल आएगा जून में, जो फॉर्म आपको भरना है, डिटेल्स भरनी है, अपनी बिड्स भरनी है। और अगर आपको डिस्प्यूट है तो डिस्प्यूट फॉर्म भरो एंड वोट करो Restrucurring करनी है या नहीं करनी है। मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको क्या करना है, it's that is up to you, क्योंकि सबके पर्सनल चॉइसेस हैं, सबके अलग अलग अमाउंट्स जो हैं डिपॉजिटेड हैं वॉल्ट में। अगर Restrucurring अप्रूव होती है तो I will update you accordingly and वहाँ से भी आपको अपडेट आ जाएगी। एंड अगर नहीं होती है तो क्या होगा वो भी हम आपको बता देंगे। लेकिन अगर Restrucurring नहीं होती है तो जिनका केवल आईएनआर है वहाँ पे उनको काफ़ी दिक्कत हो सकती है। तो this was everything that is going on with Vauld. And यहाँ पे उन्होंने कैलकुलेटर आपको दिया जिसको आप ओपन कर सकते हो एंड ट्राई कर सकते हो कि आपका RDA अमाउंट किस तरीके से वैरी करेगा। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप जाते हो, चूज करते हो कोई एसेट, तो मेरे पास यहाँ पे अराउंड टू थाउजेंड डॉलर्स का यूएसडीसी था। यहाँ पे वो दिखाएगा आपका market price of USDC compare to USD. अब यहाँ पे रिकवरी के प्रोपोर्शंस हैं, तो मेरा जो बैलेंस है वो रफली zero point zero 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 six two percent of total claims है। टोटल क्लेम्स उन्होंने यहाँ पे दे रखे हैं एंड यहाँ पे वो दिखा रहा है कि उसका थर्टी सिक्स परसेंट ऑलमोस्ट कितना होगा। यहाँ पे आप ऑप्ट इन कर सकते हो येस और नो। तो ये केवल एक डेमो है, ये अभी वर्क नहीं कर रहा है, ये आपके केवल ट्रायल के लिए है। एंड यहाँ पे आप लगा सकते हो कि आप कितनी रिकवरी बिड करना चाहते हो RDA में। कम करते हो तो ज़्यादा चांसेस हैं कि आपको मिल जाएगी, ज़्यादा करते हो तो उस हिसाब से वो डिपेंड करेगी। यहाँ पे आप पार्टिसिपेट कर रहे हो, not participate कर रहे हो, वो उस हिसाब से कर सकते हो। यहाँ पे आपको सारे के सारे स्टैट्स आपके दिखा देगा। तो ये अभी एक डेमो ही है, जब ये इसको कंप्लीट कर लेंगे तो उस हिसाब से हम आपको अपडेट कर देंगे। And that was all about the Vauld update. Again Vauld is going through a legal procedure. यहाँ पे इस टाइप की रिस्क होते हैं, कंपनी लूना क्रैश को सर्वाइव नहीं कर पाई, जिसके कारण अब वो बैंकरप्ट हो गई है। तो लीगल प्रोसीजर्स को फॉलो करते रहो। This type of things happen in crypto and investing. बाकी that was all the updates on Vauld. If you have any question आप नीचे पुट ऑन कर सकते हो, I will try to answer them जहां तक मैं कर सकता हूँ। Again this was all in their legal documents and आप उनको उसके थ्रू गो थ्रू कर सकते हो एंड सारी चीज़ों के बारे में जानकारी ले सकते हो। बाकी thank you for watching the video and I will see you in the next one.